मैनेजमेंट मैनेजमेंट अगर आप अच्छा रखोगे, लीटर अच्छा कंडीशन अच्छा रखोगे तो जाहिर सी बात है कि आपका बर्ड अच्छे ग्रोथ लेगा और अच्छा एफसीआर और अच्छा एवरेज भी देखने को मिलता है। मैनुअल ड्रिंकर वाले को ज़्यादा परेशानी नहीं होता है, वो ड्रिंकर को इधर से उधर कर देते हैं और लीटर रैकिंग करके सिर्फ छोड़ देते हैं। लेकिन ऑटोमेटिक वाला क्या होता है दोस्तों कि ये एक जगह पर फिक्स होता है, हम इसको इधर उधर नहीं कर सकते हैं और इधर उधर करेंगे भी तो काफ़ी ज़्यादा परेशानी होता है, काफ़ी ज़्यादा समय भी लगता है इधर उधर करने में। तो इसमें एक यही सॉल्यूशन है कि इसको जो है सो भूसी रैकिंग करने का जो हमारा जुगाड़ है दोस्तों वो। नमस्कार दोस्तों, मैं Arjun Kumar आप सभी का स्वागत करते हैं Akela Poultry Vlog में। तो फ्रेंड्स, आज सुबह सुबह का वक्त है और हमने जो है सो अपने पूरे फार्म की जो भूसी की गुड़ाई कर दी है, यानी कि लीटर रैकिंग कर दिया है। और अभी देख सकते हो आपकी ड्रिंकर के पास पास में हमने जो है सो चूने का छिड़काव कर दिया है। और आज मेरा बर्ड का जो एज है दोस्तों वो है 22 दिन कंप्लीट हो चुका है, आज तेईसवां दिन चल रहा है। और अभी जो है सो देख सकते हो आपकी पूरी तरह से हर ड्रिंकर के पास में हमने चूने का छिड़काव कर दिया है। ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि दोस्तों देखा जाता अक्सर है कि ड्रिंकर के पास में कुछ ना कुछ पानी नीचे गिर जाता है, जैसे कि बर्ड जब पानी पीते हैं तो कुछ पानी को नीचे गिरा देते हैं, जिसके वजह से लीटर जो है में काफ़ी ज़्यादा नमी आ जाता है। और नमी आने के बाद वहाँ से थोड़ा अमोनिया गैस ज़्यादा बनने लगता है और यदि अमोनिया गैस ज़्यादा बनेगा तो उसमें फिर क्या होता है कि फार्म पे थोड़ा सा बदबू का भी असर थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है और हमारे बर्ड में भी थोड़ा बहुत परेशानी होता है अमोनिया गैस की वजह से। इसलिए जो है सो समय समय पे लीटर रैकिंग करते रहना चाहिए और जहाँ भी लीटर थोड़ा बहुत गीला लगे उस जगह पे चूने का छिड़काव करें या फिर दोस्तों उसको पूरी तरह से साफ़ करके वहाँ पे सूखा बुरादा को ज़रूर डालें। तो हमने क्या किया है कि हमने पूरी तरह से लीटर को रैकिंग कर दिया है पूरे फार्म का। और ख़ास करके 22 दिन 20 दिन से ऊपर होने के बाद दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि लीटर जो भूसी होता है वो नीचे बैठने लगता है। तो 20 दिन 22 दिन के बाद दोस्तों आपको लीटर को पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और समय समय पे रेकिंग करते रहना चाहिए ताकि उसमें नमी ज़्यादा ना हो और वह बुरादा जो है सो पूरी तरह से फ्रेश रहे। और फ्रेश जब बुरादा पूरी तरह से फ्रेश रहेगा दोस्तों तो आपके फार्म पे अमोनिया गैस कम बनेगा और अमोनिया गैस कम बनेगा तो उसमें फिर आपका जो है सो बर्ड में बीमारी भी कम से कम होगा। और दोस्तों मैं आपको एक बता दूं कि जो हमारे पिछले वीडियो में हमने बताया था कि हमारे फार्म पे जो आईवीएस का प्रॉब्लम चल रहा था उस समय तो उस वीडियो में थोड़ा आराम नहीं हुआ था, तो हमने वो वीडियो में बताया भी था। मैं अभी बता दूं कि मेरे फार्म पे लगभग अब ठीक हो चुका है। अभी एक मोर्टेलिटी दो मोर्टेलिटी करके चल रहा है तीन दिनों से, और तो अभी पूरी तरह से लगभग मेरा ठीक हो चुका है। और अब मेरा बर्ड का आप ग्रोथ अगर यदि देखोगे तो देख सकते हो दोस्तों कि मेरा बर्ड का ग्रोथ किस तरह से है। लगभग सारे बर्ड एक जैसे ही हैं, छोटे बड़े नहीं हुए हैं ज़्यादा। और छोटे बड़े हो जाने के बाद ज़्यादा वेरिएशन होने के बाद दोस्तों होता क्या है कि एफसीआर में काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलता है और एवरेज भी जो है सो ऊपर नीचे हो जाता है। और जितना एवरेज हमें चाहिए होता है उतना एवरेज आता नहीं है चिक्स का।
तो सबसे बड़ी बात है दोस्तों मैनेजमेंट। मैनेजमेंट अगर आप अच्छा रखोगे, लीटर अच्छा कंडीशन अच्छा रखोगे तो जाहिर सी बात है कि आपका बर्ड अच्छे ग्रोथ लेगा और अच्छा एफसीआर और अच्छा एवरेज भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों आज हम अपने ये भूसी का कंडीशन आपको दिखा रहे हैं। देख सकते हो आप हमारे भूसे का कंडीशन किस तरह से है। और हमारा भूसी दोस्तों देख सकते हो कि पूरी तरह से जो है सो सूखा भूसी है, इसमें कोई नमी नहीं है। बस जहाँ जहाँ पे ड्रिंकर था उस जगह पे क्या हो रहा था दोस्तों कि यहाँ पे जो है सो पानी गिर जा रहा था, जैसे कि बर्ड पानी पी रहे थे। तो अभी मैंने इस ड्रिंकर को सफाई नहीं किया, अभी मैं सुबह के वक्त है मैं इसमें सफाई करूँगा। पहले लीटर रैकिंग कर लिया, क्योंकि अगर यदि मैं पहले इसकी सफाई कर लेता तो रैकिंग करते समय कुछ लीटर इसमें चला जाता है, इसलिए हमने पहले लीटर रैकिंग कर लिया। अभी मैं इसकी सफाई करूँगा। तो दोस्तों अभी जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे चूना मैंने जब डाल दिया तो यहाँ पे क्या होगा कि ये चूना जो है ना, जो इसमें जो थोड़ी बहुत नमी है उसको सोख लेगा और अमोनिया गैस जो यहाँ से बनने वाला था वो अब नहीं बनेगा। और तीसरा फ़ायदा ये भी है दोस्तों कि यहाँ पे अक्सर देखा जाता है कि जहाँ पे लीटर में पानी गिर जाता है उस जगह पे थोड़े थोड़े छोटे छोटे कीड़े लगने लगते हैं, तो वो कीड़ा भी इस चूने की वजह से नहीं लगेगा। तो ये चूना डालने के कई सारे फ़ायदे हैं। इसलिए दोस्तों आप अगर यदि आपका ऑटोमेटिक ड्रिंकर है या फिर जम्बो ड्रिंकर है, निपल ड्रिंकर है, निपल कप ड्रिंकर है या फिर मैनुअल ड्रिंकर है, तो मैनुअल ड्रिंकर वाले को ज़्यादा परेशानी नहीं होता है, वो ड्रिंकर को इधर से उधर कर देते हैं और लीटर रैकिंग करके सिर्फ छोड़ देते हैं। लेकिन ऑटोमेटिक वाला क्या होता है दोस्तों कि ये एक जगह पे फिक्स होता है, हम इसको इधर उधर नहीं कर सकते हैं और इधर उधर करेंगे भी तो काफ़ी ज़्यादा परेशानी होता है, काफ़ी ज़्यादा समय भी लगता है इधर उधर करने में। तो इसमें एक यही सोल्यूशन है कि इसको जो है सो आप अच्छी तरह से लीटर रैकिंग कर दें और ज़्यादा गिल्ला हो तो उस लीटर को बाहर फेंक दें और थोड़ा बहुत अगर यदि नमी देखने को मिल रहा है लीटर में तो उस जगह को आप जो है सो उसमें चूना डाल दें। और चूना डालने के बाद आप देखोगे कि धीरे धीरे उसमें थोड़ा बहुत जो नमी भी रहेगा वो पूरी तरह से सोख लेगा चूना और फिर आपका लीटर फ्रेश हो जाएगा और वहाँ से अमोनिया गैस मारने की जो भी बदबू आ रहा है वो ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों हमने सोचा कि क्यों ना आपको एक वीडियो में बताया जाए कि हम अपने फार्म पे किस तरह से लीटर का मैनेजमेंट करते हैं। और भूसी रैकिंग करने का जो हमारा जुगाड़ है दोस्तों वो आप देख सकते हो, ये हमने भूसी रैकिंग करने के लिए जुगाड़ बनाया हुआ है। ये मेरा खुद का आइडिया है और हमने खुद से बनाया हुआ है और ये बहुत अच्छा है और बहुत आसानी भी होता है इससे लीटर रैकिंग करने में। जैसे कि आप देख सकते हो कि इस तरह से आप आसानी से इसमें लीटर लीटर रैकिंग कर सकते हो, आगे पीछे दोनों होता है ये पूरी आसानी से, कोई ज़्यादा खास ताकत लगाना नहीं पड़ता। हाँ, आपका लीटर पे निर्भर करता है, अगर यदि आपका लीटर काफ़ी ज़्यादा बैठ चुका है ज़मीन में तो इसको चलाना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर होगा, लेकिन अगर यदि इस तरह से है तो आप कोई दिक्कत नहीं है। आप डेली लीटर रैकिंग करें बीस दिन के बाद तो आपको जो है सो ये काफ़ी ज़्यादा इससे सहूलियत मिलता है लीटर रैकिंग करने में। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।